नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हेल्दी खिचड़ी की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसे ख़ास करके खाया जाता है ये वाइट कढ़ी के साथ, ये भी बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए खिचड़ी बनाना हम शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर चावल ले लिए, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ मसूर की दाल, मूंग की दाल और तुअर दाल, और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हमने गैस को ऑन कर लिया है, प्रेशर कुकर रख देंगे, तेल डाल देंगे दो चम्मच, आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, राई डाल देंगे और जीरा दोनों एक चौथाई चम्मच ही मैंने डाला है। कड़ी पत्ते डाल दिए, थोड़ी सी हींग और अदरक लहसुन की पेस्ट एक चम्मच, अच्छे से इसे भून लेना है। यहाँ पर मैंने आलू एकदम बारीक काट कर डाल दिए, एक टमाटर, दो हरी मिर्ची, एक कप पत्ता गोभी, आधा कप मटर और एक कप गोभी मैंने डाल दी है। अच्छे से सब सब्जियों को मिक्स करना है। आप अपनी मनपसंद सब्जियाँ डाल सकते हैं और क्वांटिटी भी आपके ऊपर है उसकी। अच्छे से मैंने सब्जियों को भून लिया है। अब लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और गरम मसाला डाल देंगे। अच्छे से सबको मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक पकाना है। ना ही ज़्यादा मसाले हैं, बहुत ही हेल्दी सब्जियों से भरपूर ये खिचड़ी है। अब जो दालें और चावल को हमने मिक्स करके रखा था वॉश करके, वो हमें डाल देने हैं। फिर से मिक्स कर लेना है और इसके अंदर हमें डाल देना है पानी। तो जिस हिसाब से आपको खिचड़ी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डालें। पानी डालने के बाद हमें अच्छे से इसे फिर से मिक्स कर लेना है और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हमें दो से तीन सीटी आने तक पका लेना है। तो यहाँ पर दो से तीन सीटी आ गई है, पूरा प्रेशर ख़त्म हो गया है। तो हम ढक्कन को खोल लेंगे और लीजिए तैयार है एकदम बढ़िया सी गर्मा गर्म खिचड़ी। इतनी ज़बरदस्त लगती है ना ये, आप इसे कढ़ी के साथ नहीं तो बस ऐसे ही दही के साथ खाएं या कोई चटनी के साथ। बहुत ही टेस्टी लाइट वेट डिनर है। जब भी आपको कुछ इतना मज़ेदार खाना है, साथ ही साथ थोड़ा लाइट वेट खाना है या आप वेट लॉस कर रहे हैं, तब भी आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.